यह यह रहू मचली तो मैंने हल्दी और नमा मिला के इसे मैगनेट करके रख दिया था अब मैं इसे फ्राई करूंगी फिर मैं इसकी सब्चिवाई दो यह यहां पर तेल गरम हो रहा है तो चलो मैं फ्राई कर लें करके मैं तेल में दाल दो करें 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 हैं हमारी मस्दी बहुंद इसले हैं अब हम बनाएंगे चल्चिवाई मैं चलों पदना घ। पहले मैं से डालेंगी कलोंजी इसे इसे ताला जिर में इसकी छलोंगी को दोनेंगे नहीं यहाँ मैं भική ही औानिप्या व्हाँ मैं भॉफिक रसो भेट पिग भी त्रैवब भॉज व काँ सिङ्ट वई अब हमारी प्याज जुन्स दिखी है अब हम इसमें डालेंगे अगरत नसंपा पेश्ट यह है अगरत नसंपा पेश्ट हमने सुमाना अगरत नसंपा पेश्ट हमारा ब्रक्मसन अब भूण रहा है अब हम इसके टाबंगे जोड़ें ने अब है यह मसाला यह मस्यां अब दिखी और दर्म इसमार ने फैंड़ें अब देग्षट अब धन्यक्त तो अब हम इसमें डालेंगे टमाटर जो हम यह पिसके रखते हो रहे हैं कि अब आप आप कि अब आप कि अब कि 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 अब कि अब कि अब और सौरी प्रेंड मैं बताना हुआ तो हमने मसाला बनाया था हल्दी मिर्च अगरम मसाला उगहरा का उसमें हमने नमक भी डाल जाता और तो इसी मैंने चीनी डाली ती कि चीनी डालने से कि अब हम सब्जी का टेस्ट तो अब पर अच्छा हो जाता और सओ आ जाता सब्जी में दस बार मैं अब लूंटे पानी अच्छे से उबल जाएगा फिर हम इसमें टालेगे मचली और पांच मेरती ने पकाएंगे सुवार हमारी मचली की सब्सक्राइब अब बबसमें डाले फानी देखे फ्रेंड कैसा लग रहा है हम इसे ढखके पकार लेते हैं तो फ्रेंड अब आपर नी फॉल गया है अच्छी तरीक से उबल गया मैं इसमें डाते हों सारी मचली की तो एक बनेगे प्रेश्ट के साड़ी मच्छियां अब इसे ठोड़ी दिर और पकाएंगे फिर हमारी सब्जी प्रेडी आपको आख की मेरी मच्छी की रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके बताना और प्रेंड प्लीज मुझे सपोर्ट करें और मेरी वीडियों को लाइक करें प्लीज प्लीज अगर मुझे से कोई जाने में गर्फी हो जाए तो उसके लिए मैं माफी मागती और मैं हरूज एक वीडियो लेके आऊँगी तो फ्रेंड अब मिलते हैं लेक्स्ट वीडियो में तो कमेंट करके ज़रूर बताएं फ्रेंड कि आपको मेरी मच्छी की रेसिपी कैसी लगी अब हमारा खाना तैयार आईए फ्रेंड आप भी खा लीजिए यह है हमारी मच्छी की सब्जी आपको कैसी लगी इसकी रेसिपी कमेंट करके बताना आप सब आईए फ्रेंड और खा लीजिए